नमस्कार, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज हम हिंदी साहित्य से संबंधित प्रसिद्ध नाटक और उनके रचनाकारों को याद करेंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा, क्योंकि आज हम इन सभी नाटक और नाटककारों को इमेज बनाकर याद करेंगे। जब हम किसी भी चीज़ की इमेज अपने दिमाग में बना लेते हैं तो वह बहुत लंबे समय तक याद रहता है। तो कोशिश करेंगे कि ये प्रश्न, आज के जितने भी प्रश्न हैं, हर प्रश्न आपको हमेशा के लिए याद हो जाए। तो शुरू करते हैं। सती प्रताप नाटक के रचनाकार हैं। Option A Mahavir Prasad Dwivedi, option B Jaishankar Prasad, option C Bharatendu Harishchandra और ऑप्शन डी प्रताप नारायण मिश्र। तो एक बात बताइए, जो सती प्रथा थी वो किस देश में थी? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही पहचाना, सती प्रथा भारत में थी। तो भारत से बना भारतेंदु। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। सती प्रताप नाटक के रचनाकार भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और अगला हमारा प्रश्न है, अंधेर नगरी नाटक के रचनाकार हैं Mahavir Prasad Dwivedi, B Jaishankar Prasad, C Bharatendu Harishchandra और डी प्रताप नारायण मिश्र। तो अंधेर नगरी, तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं कि भैया भारत में इस समय बहुत ही ज़्यादा अंधेर हो रहा है। क्यों हो रहा है? कि सभी काम उल्टे पुल्टे हो रहे हैं। ऐसी इमेज अपने दिमाग में बनाइए कि अंधेर नगरी, भारत से ज़्यादा अंधेर कहीं और नहीं हो रहा है, क्योंकि भारत में सब काम उल्टे पुल्टे हो रहे हैं। तो इस तरह से भारत से बनेगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो अंधेर नगरी नाटक के रचनाकार हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है, महाकवि माघ का प्रभात वर्णन, इस नाटक के रचनाकार हैं A Mahavir Prasad Dwivedi, B Jaishankar Prasad, C Mohan Rakesh और डी प्रताप नारायण मिश्र।
अब देखिए, महाकवि माघ, तो महाकवि में महाशब्द यहाँ पर है और यहाँ पर है महावीर प्रसाद द्विवेदी में महाशब्द है, दोनों में महाशब्द कॉमन है, तो बस ये कॉमन शब्द ही हमें पकड़ लेना है। तो महाकवि माघ का प्रभात वर्णन महावीर प्रसाद द्विवेदी। ऐसे भी याद कर सकते हैं कि महाकवि माघ का प्रभात वर्णन वही कर सकता है जो महावीर होगा। ऐसे वैसे व्यक्ति की बात नहीं है जो महाकवि माघ के प्रभात वर्णन का कर सके। तो आप दोनों तरह से याद कर सकते हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी इसके सही आंसर है। अगला प्रश्न है, ध्रुव स्वामिनी के रचनाकार हैं A Viyogi Hari, B Jaishankar Prasad, C Mohan Rakesh और डी प्रताप नारायण मिश्र। तो देखिए, जो कोई व्यक्ति ध्रुव का स्वामी हो जाएगा अथवा ध्रुव की स्वामिनी बन जाएगी कोई महिला, तो क्या होगा? सब लोग उसकी जय जयकार करेंगे और उसके नाम का प्रसाद बांटेंगे। जो कोई व्यक्ति ध्रुव का स्वामी बन जाएगा या स्वामिनी बन जाएगी तो सब लोग उसकी जय जयकार करेंगे और प्रसाद बांटेंगे। तो ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचनाकार कौन हो जाएंगे? जयशंकर प्रसाद। उम्मीद है आपको प्रश्नों के उत्तर याद होते चले जा रहे होंगे। इस वीडियो को आप दो बार देख लीजिए, मैं गारंटी से कहता हूं कि जितने भी ये नाटक हैं इनके नाटककार आज ही आपको हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आषाढ़ का एक दिन नाटक के रचनाकार हैं A Viyogi Hari, B Munshi Premchand, C Mohan Rakesh और डी प्रताप नारायण मिश्र। तो आषाढ़ का एक दिन, देखिए आषाढ़ का एक दिन, इसमें आषाढ़, जो आषाढ़ शब्द है ये आषाढ़ का एक महीना होता है। हिंदी महीनों में आषाढ़ का महीना है जो जेठ के महीने के बाद आता है, और जेठ और आषाढ़ में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है। आपने सुना भी होगा कि सबसे ज़्यादा गर्मी जेठ और आषाढ़ के महीने में पड़ती है। और जब गर्मी पड़ती है तो भैया गर्मी में सबसे ज़्यादा रोल किसका होता है? सूर्य का होता है। भगवान सूर्य की मेहरबानी से ही तो गर्मी पड़ती है। और सूर्य का एक नाम राकेश भी तो है।
सूर्य को ही राकेश कहते हैं, आपने पर्यायवाची शब्द याद किए होंगे। तो आषाढ़ का एक दिन इस नाटक के रचनाकार कौन हो जाएंगे? मोहन राकेश। उम्मीद है ये उत्तर आपको याद हो गया होगा। आइए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। कल कौतुक नाटक के रचनाकार हैं A Viyogi Hari, B Munshi Premchand, C Bharatendu Harishchandra और डी प्रताप नारायण मिश्र। अब देखिए, कल कौतुक, कल माने कलयुग, कौतुक, कौतुक का मतलब जो भी तमाशा हो रहा है, जो भी कार्य हो रहा है, उल्टे पुल्टे काम हो रहे हैं, उनको कौतुक कहते हैं। कौतुक मतलब तमाशा। तो कलयुग में जो तमाशा हो रहा है, जो कौतुक हो रहा है, तो भैया ये किसकी कृपा से हो रहा है? नारायण की कृपा से हो रहा है। नारायण माने भगवान, भगवान को ही तो नारायण कहते हैं। तो नारायण के प्रताप से ही कलयुग में कौतुक हो रहा है, ऐसे आप याद कर सकते हैं। तो कल कौतुक नाटक के रचनाकार कौन हो जाएंगे? प्रताप नारायण मिश्र हो जाएंगे। आइए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, संग्राम नाटक के रचनाकार हैं। तो संग्राम नाटक के रचनाकार हैं option A Viyogi Hari, B Munshi Premchand, C Bharatendu Harishchandra और डी प्रताप नारायण मिश्र। संग्राम नाटक के रचनाकार, तो देखिए संग्राम कैसे कहते हैं? लड़ाई, युद्ध, ये सब संग्राम को ही तो कहते हैं। तो भैया लड़ाई और युद्ध को अगर रोकना हो तो कैसे रोकेंगे? प्रेम से रोकेंगे। प्रेम ही संग्राम को खत्म करने का, उसे रोकने का एकमात्र मार्ग है। तो संग्राम को रोकना हो तो प्रेम से रोकेंगे और प्रेम से बनेगा मुंशी प्रेमचंद। तो संग्राम नाटक के रचनाकार कौन हो जाएंगे? मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद इसका सही उत्तर है। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न है हमारा, सत्य हरिश्चंद्र नाटक के रचनाकार कौन है? Satya Harishchandra. Option A Viyogi Hari, option B Ramvriksh Benipuri, option C Bharatendu Harishchandra और ऑप्शन डी प्रताप नारायण मिश्र। अब देखिए सत्यवादी हरिश्चंद्र में यह हरिश्चंद्र शब्द है और भारतेंदु हरिश्चंद्र में भी ये हरिश्चंद्र शब्द है, तो दोनों में ही हरिश्चंद्र है।
तो उसे तो याद करना बड़ा ही आसान है। सत्य हरिश्चंद्र के नाटक के रचनाकार भारतेंदु हरिश्चंद्र जी होंगे, तो इसका सी उत्तर एकदम सही है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इसी प्रकार के वीडियो आपको मिलते रहें। और अगर ये प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छी तरह से याद हो रहे हैं तो मैं मोटिवेट करने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने अपने साथियों में शेयर कर दीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो से लाभान्वित हो सकें। तो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, वीर हरदौल नाटक के रचनाकार हैं। वीर हरदौल, तो एक बात बताइए, इसमें वीर है और इसमें है वियोगी, वियोगी हरि। इसे रिलेट करना हो तो कैसे करेंगे? तो जो वियोगी होता है उससे बड़ा वीर इस दुनिया में कोई नहीं, क्योंकि वियोग को हर माने भगवान ईश्वर, ईश्वर से जो वियोगी है, ईश्वर से जो बिछड़ा हुआ है, उससे बड़ा वीर कोई नहीं है। क्यों? क्योंकि वो सबसे बड़े इस संसार के दुख को सहन कर रहा है। तो वीर व्यक्ति ही दुखों को सहन करता है और भगवान से वियोग का जो दुख है वो तो दुनिया में सबसे बड़ा दुख है। तो वीर हरदौल नाटक के रचनाकार वियोगी हरि हो जाएंगे। वैसे व से वीर हरदौल और व से ही वियोगी हरि हैं, ऐसे भी आप याद कर सकते हो। याद करने के अपने अपने अलग-अलग तरीके होते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक इमेज आपके दिमाग में बन सके जिससे हमेशा के लिए ये आपको याद हो जाए। तो आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और अगला प्रश्न है, आधे अधूरे नाटक के रचनाकार हैं। आधे अधूरे नाटक के रचनाकार ए जयशंकर प्रसाद हैं, बी रामरच बेनीपुरी हैं, सी मोहन राकेश हैं और डी प्रताप नारायण मिश्र हैं। इसका सही आंसर कौन सा है? तो देखिए, जो मोहन है, मोहन मतलब भगवान कृष्ण, वो राधा के बिना कैसे हैं?
राधा के बिना आधे और अधूरे हैं। हैं? मोहन राधा बिना आधे और अधूरे हैं। तो एक छवि आपको राधा और कृष्ण की एक आपके आपके दिमाग में बन गई होगी कि मोहन राधा के बिना अधूरे हैं। तो इस तरह से आधे अधूरे नाटक के रचनाकार कौन हो जाएंगे? मोहन राकेश। देखिए, इस तरह के वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। एक एक प्रश्न के उत्तर को रिलेट करने के लिए काफ़ी सोचना पड़ता है, तब जाके इस प्रकार के वीडियो बनते हैं। इसलिए हमारी इस मेहनत का आप लाभ लीजिए और जितना हो सके आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और लाइक ज़रूर करना मेरे वीडियो को, क्योंकि आप खुद सोचिए इन सभी प्रश्नों के उत्तरों को आपस में रिलेट करने के लिए जो कहानी, जो इमेज दिमाग में बनाई जाती है, उसमें काफ़ी सोचना पड़ता है। तो आम्रपाली नाटक के रचनाकार हैं। आम्रपाली नाटक के रचनाकार जयशंकर प्रसाद, बी रामवृक्ष बेनीपुरी, सी मोहन राकेश और डी प्रताप नारायण मिश्र। सही आंसर क्या होगा? तो भैया एक बात बताइए, आम्र, आम्र का मतलब क्या होता है? आम। संस्कृत में आम्र को ही, आम को आम्र कहते हैं। तो आम कहाँ लगते हैं? जी हाँ, वृक्ष पर लगते हैं, पेड़ पर लगते हैं। तो आम्रपाली नाटक के रचनाकार कौन हो जाएंगे? राम वृक्ष बेनीपुरी। आम्रपाली नाटक के रचनाकार राम वृक्ष बेनीपुरी। देखिए, प्रश्न में ही उसका उत्तर छपा होता है, हमें बस अपना दिमाग लगाना है। तो आइए आगे चलते हैं। प्रेम की बेदी नाटक के रचनाकार हैं A Jaishankar Prasad, B Munshi Premchand, C Mohan Rakesh और डी प्रताप नारायण मिश्र। सही आंसर कौन सा होगा भैया? तो इसका सही आंसर है मुंशी प्रेमचंद। अब यहाँ भी प्रेम है और यहाँ भी प्रेम है, दोनों जगह प्रेम है, तो प्रेम की बेदी नाटक के रचनाकार कौन हो जाएंगे? मुंशी प्रेमचंद हो जाएंगे। तो ये हमारा अंतिम प्रश्न था। उम्मीद है वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी सिद्ध हुआ होगा। इसी तरह के वीडियो आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।